नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं आपके साथ रंजन सिंह। आपको बता दें कि कल बिहार सरकार में Mantri Jivesh Mishra की गाड़ी रोकी गई और रात में डीएम और एसएसपी पहुंचे थे मंत्री जी को मनाने। रात में मनाने का खेल चल रहा है।
ये जो एनडीए सरकार है ना, ये अजीबो गरीब सरकार बन गई है। दोनों के बीच में कोई एका नहीं और गवर्नेंस, बैड गवर्नेंस की प्रकाष्ठा है। मंत्री जी जो बात सदन में उठाते हैं, फैसला सदन में होगा ना कि चुपचाप होगा। उनके खुश कर देने से मसला हल नहीं होता है। यह दबंगई जो दिखाई गई है प्रशासन के द्वारा, यह दबंगई जिले जिले में दिखाई जाती है, ब्लॉक में दिखाई जाती है। तो जनता परेशान सिर्फ मंत्री जी से के, के ऊपर जो दुर्व्यवहार हुआ उस पर नहीं है, जनता परेशान पूरे बिहार में इस दबंगई और प्रशासनिक तंत्र के की जो ये बदमाशियां हैं उसके कारण है। सवाल वो है।
नहीं, नहीं, तो सदन में जिस तरीके से आवाज़ आप लोगों ने विपक्षी ने उठाए हैं, लेकिन लेकिन इस तरीके से डीएम एसपी मंत्री के घर गए, क्या सदन पे में और आज भी आवाज़ उठेगी इसको लेकर?
जी हाँ, आज भी उठाएंगे। हम यही चाहते हैं कि ये मंत्री के से मिल करके उन्हें लगता है कि समझौता कर लिया, ये समझौता नहीं चलेगा। सदन में आकर के बताएं, मंत्री जी बयान दें फिर कि क्या हुआ, क्या बातें हुई हैं, उनको देना पड़ेगा मंत्री जी को बयान।
महंगाई भी लगातार है चरम पर
रहेगी ना, जब आर्थिक स्थिति चलाने वाले, भारत सरकार को चलाने वाले लोग, जुमले की सरकार होगी, आर्थिक स्थिति नहीं सुधरेगी, डीजल पेट्रोल की कीमतें बढ़ेंगी, तो जाहिर सी बात है कि उसके असरात दूसरे एसेंशियल कमोडिटीज़ पे पड़ता है और महंगाई चरम सीमा पे जाएगी। बेरोजगारी एक तरफ, महंगाई दूसरी तरफ। आप समझ रहे हैं कि देश की जनता की क्या हालत है। देश की जनता त्राहिमान है और इसीलिए हम लोग इस प्रश्न को बार-बार उठा रहे हैं। और उठाए, जो प्रश्न उठाएगा आप उठाएंगे, हम उठाएंगे, मजबूत के साथ जेल में डाल दिए जाएंगे। तो ये है सरकार।
पैंसठ लोगों की आंखों की रोशनी चली गई है।
जी, जिन डॉक्टर्स ने और ख़ास तौर पे जो पूरे प्राइवेट डॉक्टर्स का तंत्र चल रहा, उनकी संपत्ति जब्त कर लेनी चाहिए।
चलिए बिल्कुल, तो ये थे हमारे साथ Congress के विधायक शकील अहमद खान को जिस तरीके से अफसरशाही को लेकर कल बिहार सरकार के Mantri Jivesh Mishra की गाड़ी रोकी गई, अब जो है सदन के अंदर बवाल मचा और अब तमाम विधायक कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। आधी रात में मनाने का जो सिलसिला वो शुरू हुआ। आपको बता दें कि आधी रात में एसएसपी और डीएम पहुंचे थे जीवेश मिश्रा के घर। वो तस्वीर हमने आपको दिखाई थी कि किस तरीके से साढ़े ग्यारह बजे रात में patna के एसएसपी और डीएम जीवेश मिश्रा के घर से बाहर निकल रहे थे। हालांकि मीडिया से बातचीत करते हुए जीवेश मिश्रा ने यह कहा है कि आज सदन के पटल पर जो है विधानसभा अध्यक्ष बताएंगे कि क्या कुछ बातें हुई है, लेकिन अभी भी जो तमाम विधायक हैं उनका कहना है कि अगर मंत्री जी मान गए हैं तो मंत्री जी सफाई देंगे, क्योंकि ये मुद्दा सिर्फ मंत्री का नहीं बल्कि तमाम विधायकों का है, तमाम विपक्षी दलों का है, क्योंकि विपक्षी दलों ने भी इसको लेकर सदन में हंगामा किया था, सदन में आवाज़ उठाई थी और इसका जवाब विपक्षी दलों को चाहिए। अब देखना ये होगा कि आखिरकार क्या कुछ जवाब में मिलता है। तब तक के लिए आप बने News4Nation के साथ। नमस्कार।